अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं और कैसे अपनी वीडियोस पर बहुत ज़्यादा व्यू हासिल कर सकते हैं। जब हम YouTube पर एक वीडियो अपलोड करते हैं तो थोड़े से व्यू आते हैं और हम परेशान हो जाते हैं, सोचते हैं कि YouTube चैनल जो है हमारी वीडियोस को प्रमोट नहीं कर रहा या वायरल नहीं कर रहा। तो इसमें YouTube का कोई कसूर नहीं होता, इसमें कसूर हमारा अपना होता है। हम हमारे पास जो कंटेंट होता है वो इतना अच्छा नहीं होता या हमारा जो थंबनेल है वो इतना अच्छा नहीं होता, जिसकी वजह से लोग हमारे लोग हमारे जो वीडियोस का जो थंबनेल होता है उस पर क्लिक ही नहीं करते और जब वो क्लिक नहीं करेंगे तो वीडियो प्ले कैसे होगी। तो हमने सबसे पहले तो अपना जो थंबनेल बनाना है उसको इतना अच्छा बनाना है कि देखने वाला मतलब देखे तो फ़ौरन उस पर क्लिक कर दे। अगर इससे पहले आप वीडियोस अपलोड करते हैं और उस पर व्यूज़ नहीं आते हैं तो आज के बाद जो आप वीडियोस अपलोड करेंगे उनके व्यूज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क होगा। और फ़र्क कैसे होगा वो मैं आपको अब बताऊंगा कि कैसे आपने वीडियोस अपलोड करनी है और किस किस्म के आपने थंबनेल बनाने हैं। जब हम एक वीडियो अपलोड करते हैं तो उसके जो फ़ौरन बाद का जो प्रोसेस है ना वो मैं आपको अभी बताऊंगा कि किस तरह आपकी वीडियो YouTube पर जाती है और उस पर क्या क्या काम होता है। तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना है। और थंबनेल के बारे में मैं मैं आपको बाद में बताऊंगा किस तरह आपने वीडियो के मतलब कि आखिर में बताऊंगा कि थंबनेल आपने किस किस्म का बनाना है। इससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि वीडियो अपलोड होने के बाद क्या मसाइल पैदा होते हैं वो आपको बताऊंगा। जब हम अपनी एक वीडियो YouTube पर अपलोड करते हैं तो YouTube हमारी उस एक वीडियो को 10 लोगों के पास भेज देता है, मतलब 10 लोगों की जो स्क्रीन होती है वहाँ पर शेयर हो रही है, शो हो रही होती है। और जब वो 10 के 10 लोग हमारी वीडियो को मुकम्मल देखते हैं तो उसके फ़ौरन बाद जो हमारी वीडियो है 100 लोगों के पास चली जाती है। लेकिन वो 10 लोग पूरी वीडियो नहीं देख सकते क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि हम इतने खुशकिस्मत नहीं हैं। लेकिन फिर भी उनमें से तीन लोग तो ज़रूर देखते हैं। जब वो तीन लोग हमारी वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखते हैं तो YouTube फिर हमारी वीडियो को तीस लोगों के पास भेज देता है। वो तीस लोग लोगों के पास हमारी वीडियो जाती है तो उसमें से तीस के तीस फिर भी नहीं देखते, क्योंकि ये नॉर्मल सी बात है कि सब लोग वीडियोस नहीं देखते। तो फिर भी उन तीस में से पाँच लोग तो ज़रूर देखते हैं। तो पाँच लोग जब फुल वीडियो को हमारे को वॉच करते हैं तो उसके बाद जो यूट्यूब है, उन पाँच बंदों की वजह से वो हमारी वीडियो को पचास लोगों के पास भेज देता है और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहता है। मसला तब पैदा होता है जब हमारी वीडियो को कोई मुकम्मल नहीं देखता। अगर एक बंदा भी हमारी वीडियो को मुकम्मल नहीं देखता तो फिर जो YouTube है वो आगे रेकमेंड नहीं करता, क्योंकि हमारी वीडियो इतना इम्प्रेशन नहीं क्रिएट कर सकती कि वीडियो को आगे शेयर किया जाए। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि आपने जो भी वीडियो बनानी है, इतनी अच्छी बनानी है कि कोई बंदा स्किप ना करे और थोड़ी सी मतलब शॉर्ट वीडियो बना लें, ज़्यादा लंबी ना हो और ज़्यादा बोरिंग ना हो और अच्छा कंटेंट हो जो देखने वालों को मतलब कि कैद कर के रखे, कि ऐसा ना हो कि कोई बंदा क्लिक करे जब वीडियो ओपन हो और उसको कैंसिल करके छोड़ दे।